Hello, welcome to my channel She Beauty. और आज मैं लेकर आई हूँ एक requested video जो है कुर्तों का रिव्यू है afterwash. तो मुझे काफ़ी लोगों ने कहा था कि आप afterwash रिव्यू कीजिए, तो इसीलिए मैं afterwash रिव्यू लेकर आई हूँ। और इसमें मैंने काफ़ी सारे कुर्ते लिए हैं जो मैं वॉश कर चुकी हूँ। तो मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊँगी इनके बारे में, afterwash ही रिव्यू दूंगी। तो मैं इनको फटाफट से आपको बताऊँगी क्योंकि वरना फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो फर्स्ट जो मेरा kurta है वो है मेरा ये डब्ल्यू का kurta, और जो मैंने एक फंक्शन के लिए ख़रीदा था और मैंने आपके साथ शेयर किया था, तो वो है ये ये कुछ कुछ बनारसी टाइप का kurta है और ये महंगा है kurta, तो इसलिए मैंने इसको सोचा था कि मैं इसको ड्राई क्लीन कराऊंगी, लेकिन फिर मैंने इसको हैंड वॉश ही किया। तो afterwash जो मेरा रिव्यू है इसको लेकर के, पहले मुझे लगा था कि शायद इसकी धुलने के बाद में लेंथ कम हो गई है, लेकिन फिर मैंने इसको पहन करके देखा तो इसकी लेंथ तो कम नहीं हुई है, लेकिन बहुत ही मतलब बहुत ही थोड़ा सा कह सकते हैं कि इसको श्रिंक हुआ है, बहुत ही हल्का सा, जो अवॉइड किया जा सकता है। इतना नॉर्मली हर कपड़ा होता ही है धुलने के बाद में। और फिर ये कुछ कुछ मैंने घर भी वॉश किया है, घर में वॉश किया है, घर में इसको आयरन किया है, तो इसलिए इसको कह सकते हैं। लेकिन वो भी मतलब मुझे कोई फ़र्क पता ही नहीं चला, बस हाँ थोड़ा सा मुझे स्लीव से लगा कि शायद थोड़ा सा हो गया है, फिट हो गया है ज़्यादा, तो इसलिए मैं आपको बता दे रही हूँ। तो सिर्फ इसमें ये वाली प्रॉब्लम आई है, अदरवाइज इसके पूरे लुक में कुर्ते के कोई प्रॉब्लम नहीं है। afterwash भी उतना ही अच्छा है। और इनको मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको नहीं बताऊंगी क्योंकि मैं इन सभी जो जिस जिस वीडियो में मैंने ये कुर्ते दिखाए हैं उन सभी वीडियो के मैं आपको लिंक दे दूंगी, तो आप उन वीडियो उन लिंक्स पर जाकर के इनको देख लीजिएगा, उसमें मेरा ट्राई ऑन भी आपको दिख जाएगा। सेकेंड जो kurta है वो है ब्रांड Sirikit से, और इस <clears throat> ब्रांड के मैंने दो कुर्ते लिए हैं। एक kurta है जो मैंने अभी पहना नहीं है तो वो वॉश भी नहीं हुआ है, तो ये है मेरा एक, ये मैंने पहले लिया था kurta, तो इसको मैंने पहना था। तो ये kurta पहनने में भी अच्छा है, कंफर्टेबल है, और धुलने के बाद भी इसमें कुछ भी श्रिंक नहीं हुआ है, कुछ नहीं, जैसे था वैसे ही हुआ है। लेकिन हाँ, सभी को मैंने हैंड वॉश किया है, सिर्फ मैंने इनको मशीन में सुखाया है और अदरवाइज मैंने इनको सबको हैंड वॉश किया है और लिक्विड डिटर्जेंट से किया है। तो आप भी वैसे ही कीजिएगा। तो ये है मेरा सेकंड kurta जो वैसे के वैसे ही है, और ये पहनने के बाद भी बहुत अच्छा लगता है, और ये शायद अभी स्टॉक में भी है, तो आप देख सकते हैं। और कई कुर्ते ऐसे होंगे जो स्टॉक में नहीं होंगे, तो <clears throat> उसका मेरा पर्पस दिखाने का ये है कि आपको एक ब्रांड का आइडिया मिल जाएगा कि ब्रांड कैसा है। अब मेरा ये थर्ड kurta है ब्रांड डब्ल्यू से। ये kurta बहुत अच्छा है, सब कुछ बहुत अच्छा है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या, धुलने बाद में श्रिंक भी नहीं हुआ, कलर भी नहीं गया, श्रिंक भी नहीं हुआ, लेकिन इस पे कुर्ते पे यहाँ पे ये प्लेट्स ऐसे पड़ी हुई थी जो फर्स्ट टाइम देखने में तो बहुत अच्छी लग रही थी, लेकिन उसके बाद में ये मैंने घर पे प्रेस नहीं किया, मैंने बाहर से करवाया, लेकिन ये प्लेट्स जो है ना ये सही से सेट नहीं हो पा रही है। मतलब इसको बहुत आप एक एक प्लेट को ऐसे ऐसे करके सेट करिए तो शायद ये हो पाए। तो ये मुझे थोड़ा सा ट्रिकी लग रहा है, बस मुझे इसमें ये वाला प्रॉब्लम लग रही है कि ये फिर अच्छा सा नहीं लग रहा है। मतलब जैसे मैं आपको एक बार खोल के भी दिखा देती हूँ, ये उतना मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, ये थोड़ा सा ऐसे लग रहा है जैसे इस पर कुछ सिलवटें पड़ी हुई हैं और ये थोड़ा सा इसके लुक को ख़राब कर रहा है, सिर्फ ये वाली जो इस पर प्लेट्स पड़ी हुई थी। और जब मैंने इसको नया खरीदा था तब ये प्लेट्स बहुत अच्छी लग रही थी और ये धुलने के बाद में ऐसे हो गया। अदरवाइज पूरा kurta बहुत अच्छा है, सब कुछ बहुत ठीक है, सबके लिंक्स आपको मिल जाएंगे। अब जो है मेरा फोर्थ kurta सेट है ब्रांड लिबास से, और इसको मैंने अभी मैंने इसको कुछ ही दिन पहले दिखाया था वीडियो में और मुझे भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था, बहुत ही कंफर्टेबल है, अफोर्डेबल भी था। तो इसको मैंने जल्दी पहना और जल्दी वॉश इसलिए किया क्योंकि इसका जो वाइट प्रिंट है ना, इस पर सबके क्वेश्चन मार्क आ रहे थे कि शायद ही चला जाएगा, प्रिंट चला जाएगा, लेकिन मैंने इसको हैंड वॉश किया और मैंने इसको जो प्रेस किया है वो भी मैंने इसको उल्टा करके नहीं किया कपड़े को, इसके ऊपर ही किया है, तो भी प्रिंट बिल्कुल वैसे के वैसे ही है। और मैंने इसको धुलने के बाद में पहन करके भी देखा है तो थोड़ा सा भी श्रिंक नहीं हुआ, बिल्कुल भी जैसे था वैसे ही है। कलर इसका जब मैंने इसको वॉश किया था तो ऐसे लग रहा था जैसे बहुत ही मतलब पानी का कलर बस हल्का भर सा चेंज हो जा रहा है, क्योंकि बहुत ब्राइट है कलर, तो बस हल्का भर पानी का कलर चेंज हो जा रहा था, वरना इसका कोई कलर भी नहीं गया। और ये जैसे था वैसे के वैसे ही है। अगर आपको मिल जाए तो शायद ये flipkart पे भी है, मैंने इसको myntra से लिया था। इसके तीन कलर हैं, एक शायद पैरेट कलर है, एक ये वाला लाइम ग्रीन था और एक शायद इसका ऑरेंज है। तो आप देख लीजिएगा, मैंने लिंक्स दे रखे हैं वीडियो में अपने, तो आप उन पे जाकर के इनको सबको देख सकते हैं। और इसका जो ट्राउजर है वो भी मैंने प्रेस किया है, ये भी हल्का हल्का सा गीला भी है, यहाँ से बहुत अच्छे से प्रेस नहीं कर पाई मैं इसको, लेकिन आप देख सकते हैं कि मुझे मेन जो मेरा पॉइंट था वो ये था कि इसका प्रिंट जाता है कि नहीं। पर हाँ, ये मैं श्योर मतलब ये मेरे को लगता है कि कुछ टाइम के बाद इसका प्रिंट जा सकता है, बट मैं फर्स्ट वॉश का आपको रिव्यू दिखा रही हूँ। फर्स्ट वॉश के बाद तो ये बिल्कुल भी प्रिंट नहीं गया और बिल्कुल भी इसका कलर नहीं गया। तो ये हाईली हाईली रिकमेंडेड है अगर आपको ये पसंद आया तो। और तो ये है मेरा kurta set, first kurta set. और दूसरा मेरा kurta सेट है श्री का, और ये मैंने काफ़ी टाइम पहले दिखाया था अपने वीडियो में। तो इसको मैंने वॉश किया है, इसको मैंने वॉश किया है और ये मुझे kurta लगा कि थोड़ा सा श्रिंक हुआ है, क्योंकि ये उस टाइप का रेयॉन है तो ये हल्का सा श्रिंक हुआ है। बाकी पूरा kurta वैसे ही है, कलर नहीं गया इसका बिल्कुल भी, और दुपट्टे का भी इसका कोई कलर नहीं गया। और इसकी जो इसके साथ में जो ट्राउज़र आया था, इसके साथ में ट्राउज़र था ये, जो मैंने नहीं पहना, इसलिए मैंने इसको वॉश भी नहीं किया। मैंने इसके साथ में ये प्लेन पेयर किया था, तो मैं इसके बारे में नहीं बोल पाऊंगी क्योंकि मैंने इसको ना ही वॉश किया है ना इसको मैंने पहना है जो इसके साथ में आया था। और ये इसकी ये कुर्ते के इसके साथ में मैचिंग था, तो मैंने इसको पहना नहीं है, तो इसलिए इसका मैं रिव्यू नहीं, इसका मैं बता नहीं पाऊंगी कि शायद इसका कलर जाए, बट मेन जो होता है वो कुर्ते का और दुपट्टे का होता है, तो इसको मैं इतना वो नहीं करूंगी। मैंने इसके साथ में प्लेन पेयर किया था। तो ये बाकी ये kurta सेट भी अच्छा है, आप इसको ले सकते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ, ये कुर्ते दो जो मैंने लिए थे Aurelia से, और ये मैंने शायद flipkart से परचेज़ किए थे, अभी उतना ठीक से याद भी नहीं है, शायद मैंने flipkart से लिए थे। और पहले ये वाला लिया था, फिर मुझे ये बहुत पसंद आया तो मैंने इसका दूसरा कलर भी ले लिया था। दोनों का ही साइज़ लार्ज है और इसका इसको मैंने कम से कम चार पांच बार वॉश कर लिया है इस वाले कुर्ते को। ये बिल्कुल वैसा का वैसा ही है, इसका कलर सब कुछ वैसा ही है। और ये वाला जो kurta है ये मैंने एक ही बार वॉश किया है, तो ये भी वैसा ही सेम ही है सब कुछ, तो ये भी बहुत अच्छा है, ये भी आप ले सकते हैं अगर आपको मिल जाए। मेन पॉइंट तो अभी ये है कि ये सब मिल भी जाएंगे कि नहीं, तो इसलिए आप देख लीजिएगा। अब जो मेरा kurta है वो है ये, आ, ये मैंने लिया था ब्रांड रेन एंड रेनबो से। तो ये वाला मैं आपको, ये धुलने के बाद में एक ही बार वॉश हुआ है और ये शायद हैंड वॉश किया था, हैंड वॉश ही किया था इसको मैंने। तो ये वाला जो kurta है इसको मैं बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगी, ऑल्दो इसका ना ही तो कलर गया है ना ही कुछ हुआ है, लेकिन वो मतलब जैसे धुलने के बाद में वो एक नए वाली लुक नहीं आ रही है, धुल एक ही बार धुलने के बाद में थोड़ा पुराने के जैसा लग रहा है, तो इसलिए मैं ये वाला kurta आपको रिकमेंड नहीं करूँगी। तो इसलिए मुझे ये थोड़ा सा इसने डिसअपॉइंट किया, क्योंकि मुझे ये पुराना पुराना सा लग रहा है, एक बार धुलने के बाद ही नए वाली बात नहीं रह गई इसमें। तो ये वाला kurta मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगी। एक kurta है मेरा मैक्स का, ये मैंने काफ़ी पहले वीडियो में दिखाया था, और ये kurta एक्चुअली मैंने कई बार वॉश कर लिया और मशीन वॉश किया है इसको, तो शायद इसलिए, लेकिन इसका ये हल्का ये प्रिंट इसका सब डल हो गया है, तो ये वाला kurta भी मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगी। और वैसे भी ये kurta सिर्फ जीन्स पे पहनने के लिए, क्योंकि ये शॉर्ट लेंथ kurta है, तो ये ये वाला kurta और लास्ट वाला kurta, ये दो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगी। अब मेरा लास्ट kurta जो भी डब्ल्यू से है, तो इसको मैंने एक ही बार पहना और एक ही बार वॉश किया है। तो ये वाला kurta मैं आपको हाईली हाईली रिकमेंड करूंगी, क्योंकि जब मैंने इसको पहना था तो भी मुझे बहुत कॉम्प्लीमेंट मिले थे, ये बहुत अच्छा लगा था। बट I wish कि आपको मिल जाए स्टॉक में, तो हो सकता है ना मिले, क्योंकि काफ़ी टाइम पहले मैंने इसको अपने वीडियो में दिखाया था। और अभी बहुत सारे कुर्ते हैं जिनको मैं ला सकती थी वीडियो में, लेकिन वीडियो फिर बहुत लंबा हो जाएगा। तो ये वाला kurta इस तरह से है, और मुझे भी इन सबके प्राइस भी याद नहीं है, तो आपको देखना पड़ेगा लिंक विजिट करके। तो ये वाला kurta मैं आपको रिकमेंड तो करूंगी, लेकिन आपको वो देखना पड़ेगा कि स्टॉक में है कि नहीं। तो ये है मेरा लास्ट kurta, और ये मेरा था part one after wash review. अभी मैं जल्दी ही पार्ट टू भी लेकर के आऊंगी। I hope कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो मुझे आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा। कोई भी क्वेरी है आपको तो वो भी मुझसे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो ज़रूर कीजिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है she beauty ninety one. Thank you.